हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल tricky education पर। दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाला हूं यानी कि India post GDS cut off के बारे में। मैं केवल कट ऑफ के बारे में ही डिस्कशन करूंगा इसमें, और मैं आपको सारे स्टेट्स इसमें क्रम वाइज बताने वाला। थोड़ा वीडियो लेंथी हो सकता है, लेकिन मैं आपको आज सारे आज क्लियर कर दूंगा। और मैं प्रॉपर ज़्यादातर मैं यह ध्यान दूंगा, मैं एक तेलंगाना हुआ हमारा, गुजरात हुआ, कर्नाटक हुआ और दिल्ली हुआ, आंध्र प्रदेश, इन पांच स्टेट्स के, चार पांच स्टेट्स के बारे में कट ऑफ के बारे में बात करूंगा। और फिर उसके बाद मैं कुछ और डिस्कशन करूँगा, इंपॉर्टेंट है, कुछ इन्फॉर्म निकला है वो बताऊँगा आपको। चलिए पहले मैं डिस्कशन कर लेता हूँ कट ऑफ के बारे में, तो वो यही बताऊँगा, कोई मैं आपको ये नहीं बताने वाला हूँ कोई मैंने कट ऑफ बना रखा है ये आएगा, मैं ऐसे ही आपको समझाने वाला हूँ और मेरी बात को ध्यान से समझिएगा, ओके, याद रखना। और किसके बेस पर बता रहा हूँ वो आपको पता ही होगा, मैं जब भी कट ऑफ बताया प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बेस पर ही सारी चीज़ें बता चुका हूँ। वैसे तो मैं ऑलरेडी आपको वीडियो बना चुका हूँ इन सब के ऊपर, आप देख लीजिएगा नहीं तो, लेकिन फिर भी मेरे पास कुछ कमेंट्स हैं तो मैं उनके माध्यम से कुछ आपको बताना चाहता हूँ कि आपकी जो कट ऑफ है वो इस बार कितनी रहने वाली है, किस स्टेट्स को कितनी रहेगी और छत्तीसगढ़ के लिए क्या प्रॉफिट होने वाला है जो अप्लाई करेंगे वो भी बताऊँगा। चलिए तो मैं करता हूँ आंध्र प्रदेश से स्टार्ट। याद रखना आंध्र प्रदेश की मैं बात करूँ तो ध्यान रखना पिछली अपेक्षा, याद रखना पिछली अपेक्षा है, अब तो हर किसी में, पहले ये छोड़ दीजिए आंध्र प्रदेश ही, हर स्टेट्स की बात करूं तो मैं आपको ये मान चलना हर उसमें इंक्रीजमेंट देखने को मिलेगा कट ऑफ में। आपको पता है कि यानी कि दिन प्रतिदिन ये तो मैं आपको पता होगा बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, उसके बेस पर अब चाहे बच्चा बेशक ये मान चलिए बीटेक किए हुए बच्चा भी इसमें अप्लाई कर रहे हैं, आपने देखा होगा, आपके संगी साथी आसपास के होंगे तो आपको पता होगा। तो इसी के बेस पर बता रहा हूँ, आंध्र प्रदेश की बात करूँ तो एस सी एस टी और फिजिकल हैंडीकैप वालों की, फिजिकल हैंडीकैप छोड़ दीजिए, एस सी एस टी की बात करूँ मैं, एस सी और एस टी वालों की, तो अगर आपका 88 प्लस होगा तभी आपके यहाँ चांसेस रहेंगे, याद रखना। आपको अभी तो ये बुरा सा लगेगा क्या बता रहा हूँ, लेकिन इससे लो में रहेगा तो आपके चांसेस ना के बराबर रहेंगे, याद रखना। और ओबीसी और यूआर की बात करूँ मैं यहाँ से, तो आपका 91 प्लस कम से कम होना चाहिए दोस्तों, तब आप सेफ स्कोर मान सकते हो अपना, याद रखना। ये बात होगी अपनी आंध्र प्रदेश से संबंधित। अब मैं दिल्ली की बात करता हूँ तो दिल्ली को तो कहना ही क्या, आप जानते हो दिल्ली को तो आप किसी भी उसके हो कैटेगरी के, मैं बता रहा हूँ आपको, आपका 90 से तो लोअर में होना ही नहीं चाहिए, बिल्कुल ही ऊपर जाओगे, याद रखना। और ओबीसी यूआर की बात करूँ ना, एक मिनट दोस्तों, और ओबीसी और यूआर की बात करूँ, एक मिनट दोस्तों, एक मिनट, एक मिनट। और हाँ दोस्तों, अगर मैं ओबीसी और यूआर की बात करता हूँ, एक मिनट, चलिए दोस्तों बता दूँ मैं आपको, यानी कि मैं ओबीसी और यूआर की अगर बात करूँ यहाँ पर तो कितनी रहेगी, तो आपको बता दूं मैं तो उनका तो आप 93 प्लस ही जाएगा, याद रखना, क्योंकि यहाँ पर सीबीएसई बोर्ड वाले बच्चे हैं तो उनका और ज़्यादा देखने को मिलेगा। ये तो मैं कम से कम बता रहा हूँ, उससे ज़्यादा ही जाएगा, देख लेना जब रिजल्ट आए। अब मैं तेलंगाना की बात करता हूँ तो यहाँ इनकी अपेक्षा काफ़ी कम रहने वाला है, याद रखना। जो तेलंगाना का काफ़ी कम रहेगा इस बार यहाँ पर, मैं आपको बता दूँ, देखिए तेलंगाना की इसीलिए रहेगा क्योंकि पिछली अपेक्षा भी यहाँ इतना हाई फाई कट ऑफ नहीं रहता, तो लेकिन ओवरऑल आप 88 प्लस मान सकते हो सभी के हिसाब के मिला करके। ओके, याद रखना। अब मैं गुजरात की बात करूँ तो गुजरात का 86 प्लस रहेगा ओवरऑल, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लेंथी होगा इसलिए मैं बता दे रहा हूँ आपको। गुजरात को अगर बात करूँ तो physical handicap S C S T वालों का 82 प्लस एबव है आपका, तो आराम से सिलेक्शन होने के चांस रहेंगे। अगर यू आर और अब ओ बी सी से तो आपका 88 प्लस होना चाहिए एबव, याद रखना। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ भी समझ में आई होगी आपके। कर्नाटक की बात करूँ मैं तो कर्नाटक का दोस्तों आपका ओवरऑल 88 प्लस ही रहेगा, 88 89 प्लस रहेगा, याद रखना ओवरऑल मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ से, याद रखना इस चीज़ के लिए। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी चीज़ अच्छे समझ में आई होगी, क्योंकि मैं इनके ऊपर वैसे भी वीडियो बना चुका हूँ। आप प्ले लिस्ट में जाकर प्ले लिस्ट क्या इसमें सर्च कीजिए करिएगा, जिस भी स्टेट्स का सर्च कर रहे हो उसके हिसाब से आप कट ऑफ कर डाल दीजिएगा, आपको वहाँ सारी चीज़ें शो कर जाएंगी, याद रखना। तो बस दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।